तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को टाइटल और थंबनेल देख के पता चल ही चुका है, आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं bihar board मैट्रिक के रिजल्ट के ऊपर। दोस्तों आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी यह है कि आप सभी को जो रिजल्ट का फाइनल डेट जारी कर दिया गया है। दोस्तों अभी अभी bihar board की ओर से बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी क्या है, किस बात की खुशखबरी, सारी जानकारी इस वीडियो में देने चाह रहे तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। साथ ही आपको हम बताएंगे कि इस वीडियो आप लोगों का रिजल्ट कब जारी होगा, कौन से वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं। आप लोग काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि रिजल्ट कब जारी होगा, कब जारी होगा, तो वह समय आ चुका है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं education by guptaji YouTube channel. Channel पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ली, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे। दोस्तों लाइक करने में पैसा नहीं लगता, इसलिए लाइक कर दे और साथ ही अपने दोस्तों में और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करिए ताकि जितने भी छात्र छात्राएं 2020 में एग्जाम दिए हैं और रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं वह सभी यह जानकारी समझ सके और जान सके और वह भी एक दूसरे को शेयर करे ताकि जितने भी स्टूडेंट हैं सभी स्टूडेंट का यह जानकारी पता हो सके। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हिंदुस्तान की जो आर्टिकल यहाँ पे पब्लिक हुआ है, अभी अभी न्यूज़ यहाँ पे bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर दिया यहाँ पे न्यूज़ जारी हुआ है। यहाँ पे बताया गया है फाइनल रिजल्ट का डेट, जो कब आप सभी का रिजल्ट जारी हो सकता है। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं bihar board 10th result 2020, bihar board matric result कल हो सकता है जारी, देखिए दसवीं रिजल्ट अपडेट्स। तो यहाँ पे दोस्तों आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, आप लोग भी एडमिट कार्ड लेके तैयार हो जाइए, कल किसी भी वक्त आप सभी का रिजल्ट जारी हो सकता है, क्योंकि अभी अभी जो bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर है जो हिंदुस्तान के आर्टिकल में अभी अभी जारी हुआ है, यहाँ बता दिया गया साफ साफ कि bihar board matric result कल हो सकता है जारी। तो थोड़ा चलिए इसके बारे में विस्तार से जान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ और भी जानकारी देते हैं, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि bihar board 10th result 2020 बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बी एस ई बी कक्षा दसवीं के नतीजे कल यानी सोमवार को जारी किए जा सकते हैं। इससे पहले bihar board matric result बाईस मई बाईस मई दो हज़ार बीस दिन शुक्रवार शाम छः बजे तक जारी किए जाने की संभावना जताई गई थी। तो दोस्तों आप सबको तो पता ही होगा, इससे पहले आप लोग काफ़ी दो तीन दिन काफ़ी लंबे समय इंतजार किए कि इस वक्त जारी होगा, इतने बजे जारी होगा, लेकिन आप सभी का रिजल्ट जारी नहीं हुआ, क्योंकि bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर का कहना है कि कुछ काम बचा हुआ था, वह काम करने में लग गए और आप सभी का रिजल्ट जारी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे साफ साफ बताया कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने यहाँ पे साफ साफ बताया कि आप सभी का जो रिजल्ट है वह कल जारी हो सकता है। तो दोस्तों आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, आप लोग भी एडमिट कार्ड मिठाई लेके तैयार हो जाइए, क्योंकि आप सभी का जो रिजल्ट है वह कल किसी भी वक्त जारी कर दिया जा सकता है, क्योंकि जो bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर का कहना है कि जितने भी काम था bihar board के मैट्रिक के रिजल्ट के ऊपर, जो अगर बात हम करें मूल्यांकन से लेके टॉपर्स का इंटरव्यू, तो सभी काम हो चुका है, तो इसलिए रिजल्ट किसी भी वक्त जारी कर दिया जा सकता है कल। तो और भी यहाँ पे कुछ नीचे चलिए बताया गया विस्तार में, तो चलिए इसके बारे में हम जान लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे कि bihar board अभी अभी सबसे रिजल्ट जारी करने का रिकॉर्ड बना सकता है। मतलब दोस्तों कि bihar board के अध्यक्ष आनंद किशोर का कहना है कि सबसे पहले रिजल्ट जारी करके फिर से एक रिकॉर्ड बना सकता है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बार भी bihar board अन्य राज्यों के बोर्ड से पहले रिजल्ट जारी कर सबसे पहले रिजल्ट जारी करने का रिकॉर्ड बना सकता है। ठीक है, कोरोना संकट के कारण जहां कई राज्य बोर्ड सीबीएसई की परीक्षा शेष है और वही bihar board अब रिजल्ट जारी करने की अंतिम तैयारी में है। इस प्रकार से इस bihar board बाकी बोर्ड से पहले रिजल्ट जारी करने जा रहे हैं। 24 मार्च bihar board देख सकते हैं स्क्रीन पे कि 24 मार्च को bihar board इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया गया था। तो दोस्तों आप सबको तो पता है 24 मार्च को इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया गया था। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पिछले साल की बात करें तो 2019 में मैट्रिक की परीक्षा 18 फरवरी को समाप्त हुई थी और वहीं 8 मार्च से मैट्रिक मूल्यांकन शुरू हुआ था और परीक्षा समाप्त होने के 36 दिन बाद मूल्यांकन शुरू होने के मात्र 29 दिनों के बाद रिजल्ट जारी कर दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि पिछले वर्ष भी काफ़ी अगर बात करें तो यहाँ पे 36 दिन के बाद और मूल्यांकन शुरू होने के बाद 29 दिन के बाद रिजल्ट जारी कर दिया गया था। तो दोस्तों ये तो पिछले वर्ष के हुआ। और बात करें तो काफ़ी अगर मान लें सीबीएसई बोर्ड, यूपी बोर्ड, झारखंड जो भी बोर्ड है, सबसे पहले यह bihar board का मैट्रिक का रिजल्ट जारी करने वाला है, एक रिकॉर्ड बना सकता है फिर से, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से किस कोई ऐसा बोर्ड है अगर बात करें तो किसी का एग्जाम नहीं हुआ है, किसी का कॉपी का मूल्यांकन नहीं हुआ है और आप सभी का सभी चीज़ हो चुका है, तो आप सभी का कल रिजल्ट जारी हो सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यही था जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें, साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करिए ताकि 16 लाख से जितने अधिक छात्र छात्रा एग्जाम दिए हैं 2020 में वह भी जान सके कि उनका रिजल्ट कल जारी होने वाला है और वह भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों रिजल्ट चेक करने के लिए वीडियो के नीचे आपको बहुत सारे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। और दोस्तों चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।